नमस्कार, सादर प्रणाम, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके समक्ष उपस्थित है अप्रैल 2024 माह का राशिफल लेकर। मेष राशि वाले जातकों के लिए अप्रैल 2024 का जो महीना हो कैसा रहने वाला है। मेष राशि वाले जातक जो होते हैं वो मंगल से संचालित होते हैं और मंगल का जो गोचर है वो भी आपके इलेवेंथ हाउस में चल रहा है, शनि के साथ युति में चल रहा है। यह गोचरी व्यवस्था की बात करें तो पिछले कहीं ना कहीं 15-20 दिनों से आपके वाणी को लेकर आपके जीवन में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतों का आप सामना कर रहा कर रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं आपकी वाणी लड़खड़ाने के कारण आपके कई काम बिगड़ते आ रहे हैं और आपके गुप्त शत्रुओं की भी मात्रा आपकी वाणी लड़खड़ाने के कारण आपके बन रहे हैं। तो कहीं ना कहीं यह स्थिति पर आपको पूर्णतः कंट्रोल करके चलना है, क्योंकि 23 अप्रैल तक मंगल का जो गोचर रहेगा वो आपके इलेवेंथ हाउस में रहेगा। ये आपके वाणी को प्रभावित करेगा, ये आपके पेट के स्थान को प्रभावित करेगा और ये आपके सिक्स्थ हाउस को यानी कि रोग, रिपु, ऋण, शत्रु, दुर्घटना के स्थान को प्रभावित करेगा। तो आपको इन चीज़ों से आपको सावधानी रखनी है। जितने आपके शब्दों के ऊपर पकड़ रहेगी, जितना आपका खान पान सात्विक रहेगा, उतना यह गोचर आपके लिए बढ़िया रहेगा। जितनी आपकी सात्विक एवं मीठी वाणी रहेगी, उतने काम आपके जल्दी बनते नजर आएंगे। आप अगर नॉनवेज ड्रिंक्स का सेवन करते हैं तो उनसे आपको पूर्णतः दूरी बनाकर रखनी है। शनि मंगल की जो युति रहेगी वो इलेवेंथ हाउस में रहेगी, तो कर्म स्थान के अधिपति के का के साथ शनि मंगल युति में रहेगी तो कहीं ना कहीं आपके कैरियर में भी उठापटक मची होगी यह महीने, और यह महीने 23 अप्रैल तक ऐसी स्थितियां होगी तो 23 अप्रैल तक कार्यस्थल को लेकर भी आपको सावधानी रखनी है। लग्नेश भी कमजोर है और बुध यानी कि सिक्स्थ हाउस का जो अधिपति है रोग स्थान का, वो बुध बनता है और बुध का भी गोचर कहीं ना कहीं गड़बड़ ही रहेगा यह महीने। तो स्वास्थ्य को लेकर भी आपको ख्याल रखना है एवं अपने व्यक्तित्व को लेकर भी यह महीने आपको ख्याल रखना है। जितनी वाणी ठीक रहेगी, जितना शब्दों के ऊपर पकड़ रहेगी, उतना यह गोचर बढ़िया रहेगा। कार वाहन आदि इत्यादि अगर आप चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाना है। 14 अप्रैल के बाद आप के बृहस्पति के ऊपर से सूर्य का गोचर होने के कारण कहीं ना कहीं आपके मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी, लेकिन तब जब आपके शब्दों के ऊपर पकड़ होगी तब। यह महीना और मई महीना यानी कि अप्रैल और मई महीना कहीं ना कहीं आपके जॉब के अंदर इंक्रीमेंट का जो टाइम है यह महीने आता है, तो आपके अंदर अच्छी स्थिति आपको प्राप्त होती नजर आ सकती है। पैसों का खर्च 24 अप्रैल तक सुख सुविधा लग्जरियस लाइफ के पीछे होगा, इसलिए पहले से ही आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। हेल्थ, वेल्थ एवं कैरियर को लेकर यह महीने खास ख्याल रख के चलना है और यह महीने आपको अपने खर्च पर कंट्रोल करके चलना है, फाइनेंशियल प्लानिंग करके चले। यह महीने यात्रा के योग बन रहे हैं, हम आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। 1 तारीख से लेकर 7 तारीख तक, 9 तारीख से लेकर 11 तारीख तक, चौदह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक, अट्ठाईस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। एजुकेशन को लेकर प्रारंभिक शिक्षा जो है वो पंद्रह अप्रैल तक गड़बड़ रहेगी, उसके बाद स्थिति में सुधार आ सकता है। कोई नई पढ़ाई, कोई नया कोर्स शुरू करना चाहते हैं तो पंद्रह अप्रैल के बाद कर सकते हैं। कैरियर को लेकर स्थिति गड़बड़ रहेगी, संघर्ष भागदौड़ वाला समय रहेगा, तो आपको कॉम्प्रोमाइज करके चलना है। आर्थिक स्थिति की बात कर लेते हैं, आर्थिक स्थिति आपकी मध्यम रहेगी। यह महीने पैसों का खर्च बहुत तगड़ी मात्रा में होगा, इसलिए फाइनेंशियल प्लानिंग आपको करके चलना है। यह महीने धन लाभ के योग बन रहे हैं, हम आपको धन लाभ की तारीख बता देते हैं। पाँच तारीख से लेकर तेरह तारीख तक, उन्नीस तारीख से लेकर सत्ताईस तारीख तक कोई ना कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होगी। वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति गड़बड़ रहेगी, कॉम्प्रोमाइज करके चलना है। थर्ड व्यक्ति के इन्फ्लुएंस के कारण आपके वैवाहिक जीवन के अंदर दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, इसलिए पहले से ही कॉम्प्रोमाइज करके चलना है। आप पार्टनरशिप से कोई अन्य जगह जुड़े हैं बिजनेस या जॉब के कोई भी माध्यम से, तो उनमें आपको दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। स्वास्थ्य को लेकर यह महीने पेट, पीठ, कमर, गैस, एसिडिटी, जलन की शिकायत रहेगी। खान पान पर जिनका जितना कंट्रोल रहेगा, खान पान ठीक रहेगा, उतना यह गोचर आपके लिए बढ़िया एवं लाभप्रद रहेगा। जिनको पहले से पाइल्स, प्रोस्टेट, किडनी स्टोन को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। संतान को लेकर 14 अप्रैल तक संतान का स्वास्थ्य गड़बड़ रहेगा। जो लेडी ने संतान कंसीव करा रखी है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। अप्रैल 2024 का जो महीना हो मेष राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया साबित हो। उसके लिए मैं आपको थोड़े उपाय बता देते हैं, कृपा करके आप उपाय जरूर कर लीजिएगा। प्रतिदिन भगवान सूर्य देवता को जल प्रदान करिए, गायत्री मंत्र का यथासंभव पाठ करिए, भगवान शिव हनुमान जी के दर्शन कर लेते हैं, शिव जी के ऊपर जलाभिषेक कर लेते हैं, ओम नमः शिवाय मंत्र का आपको यथासंभव जप करना है। इतना उपाय अगर आप कर लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार। आइए बात करते हैं वृषभ राशि वाले जातकों की। वृषभ राशि वाले जातकों का अप्रैल 2024 का जो महीना वो कैसा रहने वाला है। वृषभ राशि वाले जातक जो होते हैं वो शुक्र से संचालित होते हैं और शुक्र का जो गोचर है वो भी आपके इलेवेंथ हाउस में चल रहा है। यह गोचर व्यवस्था की बात करें तो आ, कहीं ना कहीं यह महीना जो है वो आपका अच्छा रहेगा, लाभप्रद रहेगा, इच्छा पूर्ति होती यह हमें नजर आ सकती है। लेकिन इलेवेंथ हाउस में लग्नेश का गोचर राहु के साथ युति में का होने के कारण कहीं ना कहीं शुक्र राहु की युति में होने के कारण आपके हेल्थ में दिक्कत आ सकती है, क्योंकि आपके सिक्स्थ हाउस का जो लोड है वो भी शुक्र बनता है। और जब भी छठे मालिक, छठे घर का अधिपति जब सिक्स्थ हाउस में छठे से छठे यानी कि इलेवेंथ हाउस में जब भी बैठता है तब हेल्थ को लेकर इश्यू खड़ा करता है। तो अपने हेल्थ को लेकर यह महीने ख्याल रख के चलना है।
कहीं ना कहीं शनि मंगल की युति, शनि मंगल की युति टेंथ हाउस में रहेगी तो कैरियर में बड़ी उठापटक मचती नजर आ सकती है। कार्यस्थल पर भाग दौड़, चिड़चिड़ापन, गुस्सा, उग्र हो जाना, बॉस के साथ संबंधों में तालमेल बैठा कर रखना है। शनि मंगल की युति कार्यस्थल को थोड़ी गड़बड़ करेगी तो आपको अपने स्वभाव के ऊपर कंट्रोल करके चलना है। फाइनेंशियल स्थिति जो है वो आखिरी सप्ताह में गड़बड़ होगी। 24 अप्रैल के बाद पैसों का खर्च सुख सुविधा लग्जरियस लाइफ के पीछे ज़्यादा होगा, इसलिए पहले से फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। प्रॉपर्टी को लेकर कोई काम रुका फंसा पड़ा हुआ है, कोई बाहरी आ, कोई काम अटका है, कोर्ट केस को लेकर कोई काम अटका है, पैतृक संपत्ति को लेकर कोई काम रुका फंसा पड़ा हुआ है, तो यह महीने आपके काम जल्दी बनते नजर आ सकते हैं। संतान से यह महीने कोई कारणवश दूरी संभव है, क्योंकि आपके पंचम भाव का अधिपति ट्वेल्थ हाउस में है, तो जब भी पंचम भाव का अधिपति ट्वेल्थ हाउस में जाता है या तो स्थान से गोचर करता है तो कहीं ना कहीं कोई कारणवश संतान से यह महीने दूरी संभव होती नजर आ सकती है। तेईस अप्रैल के बाद अपनी वाणी पर कंट्रोल करके चलना है, क्योंकि मंगल की युति जो है वो इलेवेंथ हाउस में राहु के साथ रहेगी। मंगल की पूर्ण दृष्टि जो है, चौथी दृष्टि वो सेकंड हाउस पर रहेगी, तो वाणी लड़खड़ाएगी, वाणी गड़बड़ होगी, भोजन भी आपका तामसी रहेगा, पेट में गैस एसिडिटी जलन की शिकायत रहेगी, इसलिए पहले से ही खान पान पर कंट्रोल करके चलना है और वाणी पर कंट्रोल करके चलना है। कार वाहन आदि इत्यादि अगर आप चलाते हैं तो सावधानी पूर्वक चलाए। आपको बाहरी मान सम्मान की प्राप्ति 14 अप्रैल के बाद होती नजर आ सकती है। यह महीने आप घर परिवार के साथ यात्रा करते नजर आ सकते हैं। यह महीने यात्रा के योग बन रहे हैं। हम आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं। तीन तारीख से लेकर आठ तारीख तक, सोलह तारीख से लेकर इक्कीस तारीख तक, तेईस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। एजुकेशन को लेकर प्रारंभिक शिक्षा गड़बड़ रहेगी। उच्च शिक्षा बाल विद्यार्थियों के लिए यह गोचर मध्यम रहेगा। कैरियर को लेकर शनि मंगल की युति टेंथ हाउस में रहेगी, कार्यस्थल पर मध्यम रहेगा, कॉम्प्रोमाइज करके चलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तेईस अप्रैल के बाद कैरियर में थोड़ा सुधार होता नजर आ सकता है। फाइनेंशियल स्थिति आपकी अच्छी रहेगी। आखिरी सप्ताह में पैसों का खर्च सुख सुविधा लग्जरियस लाइफ के पीछे होगा। फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। यह महीना धन लाभ की जो बन रहे हम आपको धन लाभ की तारीख भी बता देते हैं। उन तारीखों में रुके हुए फंसे हुए पैसे भी आपको प्राप्त होंगे, या तो उन तारीखों में कोई न कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है। हम आपको तारीख बता देते हैं, तारीख नोट डाउन अवश्य करिए। एक तारीख से लेकर तीन तारीख तक, सात तारीख से लेकर दस तारीख तक, चौदह तारीख से लेकर सोलह तारीख तक, इक्कीस तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक, अट्ठाईस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई न कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होगी। वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति मध्यम रहेगी, कॉम्प्रोमाइज करके चलते हैं, कोऑपरेट करके चलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। स्वास्थ्य को लेकर स्किन, यूरिनल, गायनिकी, किडनी स्टोन को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। पेट, पीठ, कमर, पाइल्स, किडनी स्टोन को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। पेट में गैस, एसिडिटी, जलन की शिकायत गलत खान पान होने के कारण होगी तो आपको पहले से खान पान पर कंट्रोल करके चलना है। संतान को लेकर जो है स्थिति ठीक नहीं रही रहेगी, क्योंकि संतान का स्वास्थ्य यह महीने प्रभावित होगा, तो आपको ख्याल रख के चलना है। अप्रैल 2024 का जो महीना है वो वृषभ राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया साबित हो। उसके लिए हम आपको थोड़े उपाय बता देते हैं, कृपा करके आप उपाय जरूर कर लीजिएगा। आपको प्रतिदिन ओम शुभ शुक्राय नमः बीज मंत्र का यथासंभव जप करना है। प्रतिदिन एक हनुमान चालीसा का पाठ करना है और एक आदित्य हृदय स्तोत्र का अगर आप पाठ कर लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार। आइए बात करते हैं मिथुन राशि वाले जातकों की। मिथुन राशि वाले जातकों का अप्रैल 2024 का जो महीना वो कैसा रहने वाला है। मिथुन राशि वाले जातक जो होते हैं वो बुध से संचालित होते हैं और बुध का जो गोचर है वो भी आपकी इलेवंथ हाउस में चल रहा है। 2 अप्रैल के बाद टेंथ हाउस में आ जाएगा, बुध नीचस्थ हो जाएगा, वक्री रहेगा और बुध की स्थिति जो है वो 18 अप्रैल तक अस्त स्थिति में रहेगा। तो यह गोचर व्यवस्था की हम बात कर लेते हैं कि यह जो पूरा महीना है वो आपका पूरा महीना आपके ऑपरेटिंग प्लैनेट्स यानी कि बुध के ऊपर आपका पूरा दामोमदार टिका हुआ है। अगर बुध की स्थिति आप ठीक कर लेते हैं तो यह महीना आपके लिए बेहद शानदार होने वाला है। यह महीने की बात करें तो यह महीने आपको कोई बड़े डिसीजन लेने से बचना है, सोच समझ कर आगे बढ़ना है, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। लग्नेश की स्थिति कमजोर हो, कमजोर होने के कारण आपके हेल्थ में इश्यू आ सकता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता घटती नजर आ सकती है, इसलिए आपको मौसमी बीमारी की चपेट में आप ना आए, इसलिए आपको अपने हेल्थ का ख्याल रख के चलना है, खान पान पर कंट्रोल करके चलना है। यह महीना थोड़ा गड़बड़ी वाला रहेगा, लग्नेश की स्थिति बेहद कमजोर रहेगी और आपको धीरे धीरे से आगे बढ़ना है, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। अगर आप शांतिपूर्वक यह महीना निकाल लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। यह महीना जो है वो पैसों का खर्च, सुख सुविधा एवं लग्जरियस लाइफ के पीछे धन का खर्च ज़्यादा मात्रा में होगा, इसलिए पहले से आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। बुध, राहु, शुक्र एवं सूर्य की युति आपके टेंथ हाउस में रहेगी, तो यह महीना जो है वो कहीं ना कहीं आपको कोई कोई ऐसा काम नहीं करना है जिसके कारण आपकी मान सम्मान एवं पद प्रतिष्ठा की हानि हो, इसलिए आपको बेहद सावधानी पूर्वक यह महीना निकाल लेना है। तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। करियर को लेकर बेहद भागदौड़ वाली स्थितियां रहेगी। यह महीना आपके पराक्रम साहस में प्रचुर मात्रा में वृद्धि देखने को मिल सकती है, लेकिन यह जो पराक्रम और साहस है वो आपको योग्य जगह पे दिखाना है, तो यह गोचर आपके लिए बेहद फायदेमंद साबित होगा। लड़ाई झगड़ों से आपको दूर रहना है। कार वाहन आदि इत्यादि जो भी अगर आप चलाते हैं तो उनको आपके सावधानी पूर्वक उपयोग करना है, चलाना है। माता पिता के स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है, खास करके पिताजी के स्वास्थ्य का 14 अप्रैल तक ख्याल रख के चलना है। जिनको अल्सर पाइल्स को लेकर दिक्कत है उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। यह महीने जो है यात्रा के योग बन रहे हैं, हम आपको यात्रा की तारीख बता देते हैं।
एक तारीख से लेकर तीन तारीख तक, छः तारीख से लेकर दस तारीख तक, अट्ठारह तारीख से लेकर पच्चीस तारीख तक, अट्ठाईस तारीख से लेकर तीस तारीख तक कोई ना कोई यात्रा के योग बनेंगे। प्रारंभिक शिक्षा जो रहेगी, एजुकेशन को लेकर बात कर लेते हैं, प्रारंभिक शिक्षा आपकी गड़बड़ रहेगी। उच्च शिक्षा वाले विद्यार्थी है जो लो फील्ड इंजीनियरिंग एवं मेडिकल क्षेत्र से जुड़े विद्यार्थी है, उनके लिए गोचर बेहद बढ़िया एवं फायदेमंद रहेगा। कैरियर को लेकर टेंथ हाउस में राहु स्थित होने के कारण कार्यस्थल पर अस्थिरता वाली स्थितियां रहेगी। कॉम्प्रोमाइज करके चलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। फाइनेंशियल स्थिति आपकी ठीक ठाक रहेगी। यह महीने धन का खर्च प्रचुर मात्रा में होगा, इसलिए फाइनेंशियल प्लानिंग करके चलना है। यह महीने धन लाभ के योग बन रहे हैं, हम आपको धन लाभ की तारीख भी बता देते हैं। उन तारीखों में रुके हुए फंसे हुए पैसे भी प्राप्त होंगे, या तो उन तारीखों में छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है। हम आपको तारीख बता देते हैं। तीन तारीख से लेकर दस तारीख तक, सोलह तारीख से लेकर सत्ताईस तारीख तक कोई ना कोई माध्यम से छोटी बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होगी। वैवाहिक जीवन को लेकर स्थिति मध्यम रहेगी। वाणी पर कंट्रोल करके चलते हैं, स्वभाव के ऊपर कंट्रोल करके चलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। स्वास्थ्य को लेकर जिनको पहले से ओ नसों संबंधित दिक्कत है, आँख, हड्डी, यूरिनल, यूरिक एसिड संबंधित दिक्कत है, पाइल्स को लेकर दिक्कत है, उनको अपने स्वास्थ्य का ख्याल रख के चलना है। संतान को लेकर बात कर लेते हैं, संतान को लेकर स्थिति गड़बड़ रहेगी। पंचम भाव दूषित होने के कारण संतान का स्वास्थ्य प्रभावित होगा, इसलिए संतान की स्वास्थ्य का यह महीने ख्याल रख के चलना है। अप्रैल 2024 का जो महीना है वो मिथुन राशि वाले जातकों के लिए बेहद बढ़िया एवं सफल साबित हो। उसके लिए मैं आपको थोड़े उपाय बता देते हैं, कृपा करके उपाय जरूर कर लीजिएगा। प्रतिदिन आपको गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ करना है, एक आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करना है और आपको एक हनुमान चालीसा का पाठ करना है। अगर आप यह उपाय कर लेते हैं तो यह गोचर आपके लिए बेहद बढ़िया साबित होगा। अगर आप अपनी जन्म कुंडली का अध्ययन करवाना चाहते हैं तो स्क्रीन पर चल रहे नंबर पर आप हमसे संपर्क करके अपॉइंटमेंट बुक करा सकते हैं। नमस्कार।